नमस्कार दोस्तो आज हम डिसकस करेंगे सुप्रेम कोट के बारे में सुप्रेम कोट ने अभी एक डिसिजिजन दिया है उसके बारे में आज पूरा डिसकसन करेंगे कि सुप्रेम कोट ने अभी इंडियन गोर्मेंट को ये बोला है कि दो वीक का जो टाइम है वो इंडियन गोर्मेंट को दिया है कि दो वीक के अंदर अंदर इंडियन गोर्मेंट जो बिटकोईन और क्रिप्टो करंसी का जो रेगुलेशन है इसके बारे में इंडियन गोर्म क्या वेचार है वो प्रस्तुत करें उनके सामने ठीक है तो क्रिप्टो करंसी का जो केस चल रहा है काफी टाइम से और एकोनोम एक टाइमस में जो आर्टिकल छपा है उसके आधार पर यह न्यूज है तो उसमें ने अभी यहीं बता है कि कोर्ट एज डिसीवड मल्टिपल प के लिए ठीक है और आइनर और बीटी सी का जो विड्रावल है वो पहले चल रहा था जैप पे यूनो कोईन जितनी भी एक्सेंज से सब में वो चार अप्रेल से रोक लगा रखी है आर्बी आई ने जितने भी इसके बैंक है उनसे लेंदेन के लिए तो मोबाइल एससेशे जो वाजरak्स जन्होंने पीर टुपीर आईनर टू बीटी सी ट्रांजक्शन स्टार्ट कर रखा है उन्होंने भी पैटेशन वाईल कर रखी है एफ देर रखा है और गोर्मेंट के तरफ से भी अभी गाइडलाइन आनी बाकी है तो सुप्रिम कोट ने जितनी भी से को regulate किया जाए और उसमें क्या-क्या बाद आए हैं तो सारी चीजों को इन्होंने प्रस्तुत करने के लिए बोला है दो वीक के अंदर सुप्रीम कोट में और जो नेक्स डेट है वो 20 नौंबर की दे गई है जो भी लेगल काउंसिल ओफ है क्रप्टो एक्षेंजिस के इंडिया बिट्स लिए लांच करना चाहते थी निउस आई थी लेकिन उसके लिए भी बातचीच चल रही है और काफ़ी क्रप्टो खरन से एकसेंज्जिस और रड पीचे बात चीच चल रही में की क्र्प्टो खरन सिकाव्स खुद की cryptocurrency जारी करेगी या इंडिया में cryptocurrency और bitcoin को regulate करने के लिए जो भी rule and regulation बनाए जाएंगे उसके बारे में अभी Indian government का decision बाकी है Supreme Court में ठीक है तो Indian government अपना पक्ष रखेगी next two week के अंदर अंदर Supreme Court ने इंडिया government को बोला है और जो crypto community सेट अप कर रखे Indian government ने उसके लिए भी उन्होंने बोला है कि अपनी जो decision उन्होंने क्या क्या decision जैसा कि jab पे क्या आप सुन चुके हैं jab पे सब कुछ बंद करके दूसरे देश में settle हो चुका है वहाँ पे वो अपनी exchanges चला रहा है ठीक है तो Supreme Court ने जो दो विक का time बोला है Indian government को तो next दो विक के लिए दोस्तों आपको इंतिजार करना पड़ेगा जो भी Indian government फाइल करेगी उसके बारे में जो news आएगी वह हम आपको बताएंगे तो आशा करता हूँ कि ये जानकरी दोस्तों को पसंदा ये हुगी